पांच अगस को मुखसभा में यह प्रस्ताव आया कि धारा 370 और 29 यह अनुच्छे जो हो हटा लिया गया है कस्विर पूली तरह से भारत का अभी नांग बन गया है और यहां पर दो जंडा नहीं होगा दो चीफ नहीं होगे यह भारत का पुरा यह वा खुशी इस बात के मैं जिकर कर रहा था और मेरी इच्छा थी कि सब लोग मिल करके यह कैसे महोर बनाए कि कस्विर जंता के क्या होगा यह तो हट गया स्वदंता तो मिल गई पूरी तरह से नहीं वहां खुशाली कैसे आई वहां के नौजवान जिनके हाथ में कुछ नहीं है कभी-कभी तेलिविजन देखता हूं कुछ नौजवान के हाथ में पत्थर होता है दर्द होता पीड़ा होती है नौजवान इसके लिए नहीं करेड़ा हुआ है उसके अंदर एक जिग्यासा है तो मैंने मैंने जो लगा मुझे क्योंकि मैं मुंबई में 1972 में आता मुंबई में और मैं रोजी रोटी तर्दास रहा था तो हम साधन मेरा नोगरी करीफिन देर-देर-देर-देर राटी तो गया कई मंदब जगों करने म लेकिन उन नौजवानों को देखता है तो मुझे पीड़ा होती है मैंने का इस बेहतर ही कहा करना चाहिए सरकार से मेरा एक ही हम्रूत है कि सरकार वहां की कुछारी के लिए वहां के डिवलर्मेंट वहां जब विकास होगा फैक्तियां लगेंगी लोग बाहर से जाके जमी कि खरी सकेंगे तब तो होगा वहां पर भाकि से किया कबजाने करेा जीसे और जगांपर रेता है कि लोगों के रोटी मिलेगी लेकिन सब ज्यादा वहां की जवाल बड़ी सबसे फैक्टी कही जाती है वह जो एपल है जो सेव पैदा होता है कस्वीर का एपल और भी ठंडे प्रदेशों में एपल की खेती होती है और फैस्वीर का है जो कमपनी है तो के मैंने चिठी लिखी है चाहे वह मैंसे जाए हो तो ऩो अपनी कि छिशे की पूड मार्केट का है इनलों से मैंने आपील की है चिठी लिखी है आप जो है उनसे वह पर्शेज करें और उनको एक अच्छी की मत दें आप जो है अपना फाइदा काम लगें प्राफिट थोड़ा काम करेंगे और लोगो तक जाएगा तो यह बहुत बड़ा काम सुरो जाएगा वहां के कस्वीर में जो है इपल पैदा कर रहे हैं मजदूर हैं कई समस्य है ना मतलब गाड़ियां लगेंगी ट्रांसप सब्सक्राइब को खुशाल बनाने के लिए वहां के जन्जियों को जन्जियों की बेतरी के लिए कुछ ऐसा करेंगे यह सब मुझे लगा और मैंने इस लेचिटेंगे सर अनुवा मैं से कि 370 और 35 के प्रचार में अब लगे ऐसा कुछ लगा में में बात करा हूं मैं मैं चाहता था कि कांपे पार्टी जिस में अभी कस्विर से हटके भी कभी यहां मतलब हिंदुस्तान में रहने वाले और लोगों को महां मतलब साधी व्याग करना बड़ा मुश्कित हो जाता था अगर हम कोई यहां का हिंदू या मुस्लिम जो भी नागरी को महां जाक कुछ करना चाहे तो जगह भी नहीं ले सकता यहां जी निया करता है है तो जड़ा देश हिंदूस्तान एक है तो हिंदूस्तान में तो नहीं देखा कि कोई अकलियत का रूजा करके इसका बिरूत करता हो करना भी नहीं चाहिए हां कस्विर की लोगों को कुछ अपनी समश्याएं है उस समस्याओं कूछ सुल जाएना तो मुझे लगता है कि 375 सर्थक होगा और भरोसा मुझे है कि वो लोग जो वेली से वाहर में निकल पाते थे वेली के लोग मुंबई आएंगे जो हिंदुस्तान का एक दुसरे से भाही चाह रहा है एक दुसरे के इंसान के तकाजा है वो सब दिखने को सब्सक्राइब करता है तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस में कुछ राजनिती अलग चल रही है जोड़ दिया हूंगा श्रुस पार्टी उसके पार्टी के वारे में कान का कर रहा है मैं यहा Micheer कर रहा हूँ कि मैं ध्र है भी आथ में जय रहे हैं मैं चाहता हूं कि जो मिली अच्छा है कि summers party आत्समें चंतन करें क्यों मैंकूं वाग्रेंस की जो कहीन मैं जाना जाता हूं का लिवास से मैं नगाली कंग्रेस बज़े से मैं जाना जाता हूं आज मेरी प्रटिकाल कहे जोती मैं क्यों छोड़ गे जाता इतना देन तो मैं पाट्डी प्राप पाट्डी ने मुझे बहुत सारे जवाबदारियां ली जो कभी सोच भी नहीं सकता लेकर मैंने कोशिस करें थी तो पाट्डी को भी इस बांगने में मैं सोचना चाहिए और जो सीर से नेत्रित्व है इसको गंबिरता से विचार करने से जाते जाते अपने कुछ दर्शों को कुछ संदे देना चाहेंगे मैं यह कहूंगा कि रास्ट हमारा यह का रास्ट पहले है देश पहले है उसके बाद रानित है सभी रानितिक पाट्डी ले करके यह कठे उखरके जैसे 71-72 में ईंधरा जी गांधी ने मुस цен देश की परथान मंत्री थी पाकस्तान दो टूमरे बंगला देश बन गया था जब इंद्रा जी गांधी प्रधान मंत्री पार्लामेंट पहुंची हैं तो सामने शटर्द भीहरी बाजपेई जी वो भारती जंदा पाटी की लीडर थे प्रत्पक्षे नेता थे खड़े गुरुन कहां इंद्रा गांधी ये तो दुर्गा के उतार है और सभी मिमरा पार्लामेंट खड़े हो करके आनर किये थे तो देश के सूपे सब लोगे कठा रहना चाहिए बागी राजनी समस्या पे जरू छर्चावने चाहिए